तो दोस्तों शुरुआत करते हैं थॉंगा हर्बर मास्टर पार्ट नाइंगी थॉंगे को शबा दोनों बीच पर पहुँच जाते हैं फिर शबा समदर किनारे जाती है और वहाँ पर पानी में खेल रही होती है थॉंगेक भी समदर किनारे जाता है लेकिन उसे वहाँ पर उचिन के स्टिंग लग जाते हैं थॉंगेक को काफी पेन हो रहा होता है इस वैसे शबा उसे बाहर लेकर जाती है और वो उससे पूछ रही होती है कि तुम्हें क्या चाहिए से ठीक करने के लिए थॉंगेक कहरा होता है कि मुझे लाइम चाहिए तो फिर शबा वहाँ पर लाइम ढूंट रही होती ही लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिलता है फिर वो थॉंग एक के पास जाते रों से बोल रही होते है कि मेरे फादर ने मुझे एक तरीका बता है था उसे तुम्हारी हेल्प हो सकती है थॉंग एक पुछना जाता है कि वो कौन सा तरीका है तो फिर शावा बोलती है कि तुम मेरी पी का यूज़ कर सकते हो लेकिन थोंग एक मना कर देता है फिर शावा थोंग एक के पैर के ओऊ उपर खड़ी हो जाती है और अपने कप्ड़े उतार रही होती है थोंगेक दोबारा मना करता है और बोलता है कि तुम एक लड़की हो तो फिर तुम्हें प्राइवट स्पॉट में जाना चाहिए शबा उसकी बात मान जाती है और वो कहीं दूर चल जाती है फिर जब वो कुछ देर बात लोटती है तो फिर उसके हाथ में एक कोकोनट होता है उस कोकोनट में शबा की पी होती है और वो थोंगेक को दे रही होती है लेकि थोंगेक की लेने से मना कर देता है लेकिन वो दुबारा नहीं मान रही होती और इसी खीचतानी में जो भी सारा पी होता है वो थौंगेक के फेस पर गिर जाता है थौंगेक गुसे में शबा की ओर देख रहा होता है फिर शबा कहरी होती है कि मेरा हाथ भी गिला हो गया है थौंगे चिला कर बूर रहा होता है कि तुम्हारा सरफ हाथ ही लोई लेकिन मेरे फेच की तरफ देखो शभा उसा देखकर हसना स्सार्ट कर देती है इसको कुछ देर बाद शभा थौंगे को एक विलेज की तरफ लेकर जा रही होती है तब ही वहाँ पर शवा थौंगे के उपर गिर जाती है वहीं पास में किजी का घर होता है तो फिर उस घर में से एक आदमी बाहर निकलता है और वो थौंगे की हालत देखता है फिर वो उसे अपने घर में लेकर जाता है थौंगया घर पर पहुशने के बाद अपने पैर पर मेडिसिन अप्लाई कर रहा होता है तब ही हो देखता है कि उस आदमी के घर में से एक छोटे बच्चे की रोने की आवाज आ रही होती है फिर वो उस आदमी से बोल रहा होता है कि आपका बच्चा बिमार है वो आदमी पूछ रहा होता है कि तुम्हें कैसे पता तो फिर शवा उसे बता रही होती है कि थौंगय घर माश्टर और ये बच्चा के रोने जो बता सकता है कि वो बिमार है या फिर नहीं वहीं पासमस आत्मी की वाइफ बैटी होती है तो फिर थॉंगे की से बोल रही होती है क्या आप हमारी हेल्प कर सकते हो थॉंगे को उनकी बात मान जाता है फिर वो कुछ हफ्स को पीषता है और उस बच्चे को खिला देता है हफ्स कहाने के कुछ घंटे बात वो बच्चा ठीक हो जाता है फिर वो सारे मिलकर खाना खा रहे होते है तब ही वो आत्मी अपने घर के अंदर जाता है और वहां से कुछ चीज लेकर आता है फिर वो थॉंगे को दे देता है थौंगे कुछ चीज को देखता है तो फिर वो खावज होती है और वो काफी रेर तरीके की होती है अचानक से शवा की बाड़ी में इच्छिंग स्टार्ट हो जाती है तो फिर आत्मी की वाइफ होती है उ शवा से बोल रही होती है कि तुम्हें जाकर शाव लेना चीज़ तभी ठीक होगा शवा उनकी बात मांच जाती है फिर वो खाणा खाने के बात घर के पीछे जाती है शावर लेने के लिए लेकिन वो एक open air बातरू होता है तो फिर वहाँ पर दो लड़के आते हैं और वो शवा की ओर देखकर मुस्क्रा रही होते हैं शवा वही पास में शुब जाती है और लड़कों भागनी कुछ कर रही होते हैं लेकिन लड़के वहाँ से नहीं जाते हैं इसके बाद शवा थौंगे को वहाँ पर बला कर लाती है तो फिर थौंगे को से पूछ रहा होता है कि तुमने मज़े यहाँ पर क्यों बुलाया है शवा थौंगे को से कहरी होती है मैं चाहते हूं कि तुम यहाँ पर पहरेदारी करो क्योंकि यहाँ पर दो लड़कें जो कि मेरी और देख रहे हैं थौंगेक शबा की बात मान जाता है फिर वो उन दो लड़कों के पास जाता है और उन्हें समझा कर वहाँ से भेज देता है थोड़ी देर मैं शबा ना लेते है फिर शबा दुबारा यही चीज पूचती है और वो देले देले करके थौंगे के पास पहुच जाती है वहाँ पहुचती है वो थौंगे को पर पानी डालती है और वहाँ से भागने लग जाती है थौंगे कशबा का पीछा कर रहा होता है लेकिन वो नहीं भाग पाता है इस वज़े शाम को वो दोनों बीच पर बैट वे होते हैं तो फिर थोंग एक शाबा को मेडिसन के बारे में बता रहा होता है और वो शाबा से पूछ रहा होता है कि तुम हरूर मास्टर क्यों बनना चाते हैं शाबा उसे बता रही होती है कि मैं लोगों का इलाज करना चाते हूं इस वज़े से लेकिन मेरे पेंट्स का कुछ औरी प्लैन है मेरे रहे वो चाते हैं कि मैं खाना बनाऊं और कपड़े साफ करूं मुझे ये सब करना पसंद नहीं फिर थॉंग एक बोल रहा होता है कि ये तो सही बात है तुम एक लड़की हो तो फिर तुमें लड़कीों के काम आने चाहिए शाबा थॉंग एक से पूछ रही होती है कि हमारे सुसाइटी में जो रोस है वो डिवाइट क्यों है कि ये काम सिर्फ वोमन कर सकती है या फिर ये काम सिर्फ मैन कर सकते है ऐसा नहीं हो सकता है कि जो भी हम चाहे वो ही हम करें जैसे कि तुम एक्जामपल के तौर पर पम ले सकते हो वो एक मैन है लेकिन उसका जो हैंडी क्राफ्ट का स्किल है वो बहुत ही अच्छा है यहां तक ही वूमन से भी थॉंग एक शाबा की और देखने जाते हो उससे बूर रहा होता है मुझे पहला लगाता कि तुम सिर्फ मज़े करने के लिए आती हो लेकिन तुम एतनी दूर तक आगे हु इस वैसे मैं बिलीव करता हो कि तुम वाक्य में हरूर मास्टर बनना चाती हो फिर शबा थंगेक से पूछ vein होते है कि तुम क्यों बनना चाते है हरूर मास्टर थंगेक बता रहा होता है कि जितना मुझे याद है मैं हमेज़ा से हब्स के साथ ही बड़ा हुआ हूँ मेरे ग्रेंटपवी हरो मास्टर थे और साथ ही मेरे फादर भी मेरी मॉम भी उनकी हेल्प करा करती थी लेकिन एक दिन वो पेशेंट की विसे भिमार हो गी और मेरे फादर उने नहीं बजा पाए और कुछी दिनों बाद मेरे फादर भी इंफेक्टेड हो गए उस टाइम पर मैं अपने फादर की हेल्प भी नहीं कर पाया और उनकी भी डेथ हो गई इस वैसे मैं एक बहुत ही अच्छा हरो मास्टर बना चाहता हूँ ताकि मैं लोग की जान बचा सकूँ अचानक से शابा मुझकरा कर खड़ी होती है फिर वो चिलाकर बोल रही होती है कि अब तो मैं हरुल मास्टर बन के ही रहूंगी फिर वो दोनों वापिस उसे आत्में घर में जाते हैं सोने के लिए वो दोनों एकी रूमें सो रही होते हैं लेकिन शबा ने एक मच्छरदानी लगा रखी होती है और जो थोंगे को होता है वो मच्छरदानी से बाहर सो रहा होता है इस वैसे उसे मच्छर काट रहे होते हैं फिर वो देखता है कि शबा सो गही होती है और उसका जो फेस होता है वो दूसरी तरफ होता है इस वैसे वो भी मच्चदानी के अंदर चला जाता है जैसे थोंगेक वहाँ पर लेड़ता है तब ही शबा अपना फेज उसकी और कर लेती है फिर थोंगेक भी उसकी और देखकर मुस्करा रहा होता है और वो वहीं पर सो जाता है अगली सुबह वो दोनों अपना समान पैक करते हैं और घर की और निकल पड़ते हैं कुछ घंटे बीतने के बाद वो अपने गाउं में पहुँच जाते हैं फिर थोंगे अपने घर पे जाता है और वहाँ पर सारी हपस दे रहा होता है अपने ग्रेंट फादर को वहीं पास में पियाक और टून भी होते हैं तो फिर पियाक थोंगेक से बूर रहा होता है कि जब तुम अपनी जर्नी के लिए जा रहे थे तब यहाँ पर शावा भी आई थी और जैसे शावा को बाद चला कि तुम किसी और गाउं चले गए हो तब से वह यहाँ पर नहीं आई है यह तुम्हारे लिए खुशी की बात है कि अब वह यहाँ पर नहीं आएगे तुम्हें ढूंडते हुए तॉंगेक कह रहा होता है कि तुम कैसी बात कर रहे हो शावा मेरे साथ ही जर्नी पे गई थी ग्रैंट फादर सर्प्राइज जाते हैं और वो पूशे होते हैं क्या उसने तुम्हें परिशान नहीं किया तो फिर थौंगेक मना कर देता है पियाक और टून दोनों थौंगेक की और गूर कर देखना जातर बोल रहे होते हैं कि कुस तो गर बढ़ है चौंको अभी भी शाबा की घर पे होती है लेकिन जो शाबा के पेंट्स होते हैं वो घर पे नहीं होते हैं क्योंकि वो दोनों ट्रिप पर गए हुए होते हैं तब ही उसके पेंट्स वापित आते हैं तो फिर जो शाबा की मॉम होती है वो शाबा की रूम में जाती है और उसे आवाज लगा रही होती है चौंको अपना फेस कवर कर लेती है और शाबा के बैट पे लेट जाती है शाबा की मॉम कवर को अड़ा रही होती है तब ही वहाँ पर शाबा पहुच जाती है फिर शाबा की मॉम पूछ रही होती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो तो फिर शाबा बोल रही होती है कि हम दोनों आपके सथ प्रैंक कर रहे थे फिर वो सारे बाहर जाते हैं और बात कर रहे होते हैं तो फिर शाबा की मौम चौंकों से बूर रही होते हैं कि आज के बाद तुम ऐसा मत करना चौंकों उनकी बात मान जाती है और वहां से चली जाती है शाबा बहुत जादा खुश हो रही होती है क्योंकि उसकी मॉम को नहीं पता चलता है कि वो विलेस से बाहर गई थी शाबा के फादर बाहर होते हैं वो काफी परिशान होते हैं क्योंकि वो दोपैर को गला की मॉम से मिलने के लगए होते हैं शाबा के फादर पे बहुत जारा कर्ज होता है गला की मॉम का तो फिर उसकी मॉम मुझे बोल रही होती है कि अगर तुम मेरे बेटे की शादी शादी शाबा से करवाद होगे तो फिर मैं सारा डप बोल जाओंगी और तुम ये मत भूलो कि जितनी मेरी सारी प्रोपर्टी है वो गला के नाम हो जाएगी तो फिर शाबा एक लक्जिरियस लाइफ जिएगी शाबा के फादर कहरे होते हैं कि मुझे पैसे के वारा में जिनता नहीं है लेकिन मैं शाबा को फोर्स नहीं करना चाहता हूँ गला की माम कहरी होते हैं कि अगर तुम मेरा ओफर रेफ्यूज कर रहे हो तो फिर तुम्हें पैसे देने होंगे इसी बारे हम बार बार सोचकर शाबा के फादर काफी परिशान होते हैं तब ही शाबा अपने रूम से बाहर आती है अपने फादर के पास शबा के फादर शबा से कह रहे होते हैं किया तुम शादी करना चाहती हो तुम फिर शबा बोल रहे होते हैं कि आप कैसी बात कर रहे हो फिर उसके फादर बोलते हैं कि गला तुमसे मिलने के लिए आता है क्या तुम उसे पसंद करती हो शबा हसना स्टार्ट कर देती और बोल रही होती है कि गला एक अच्छा लड़का है लेकिन मैं उसे पसंद नहीं करती हूँ फिर उसके फादर बोल रहे होते हैं कि अगर तुम गला के साथ टाइम स्पेंट करोगी तो फिर तुम उसे पसंद करने लग जाओगी और ये कहकर वो अपने रूम में चले जाते हैं शबा थोड़ी सी कन्फिस जाती है क्योंकि उसे कुछ भी समझ नहीं आता है अगली सुबह थोग एक अपने घर के बाहर बैठा होता है कुछ टेक्सबुक लेके और वो शबा का वेट कर रहा होता है फिर पियाक और टून थोग के पास जाते हैं और उससे पूछ रहे होते हैं कि तुम इनका क्या करने वाले हो टून थोगेक से बोल रहा होता है कि अब वाके में तुमें लगता है कि वो यहाँ पर मेडिसन जिखने के लिए आती है ऐसा तो नहीं कि तब मुझे पसंद करते हो पॉंग उसका इशारा समझ जाती है और वो किसी बहाने से उससे मिलने के लिए वहां से चली जाती है इदर शहबा के घर पे उसकी मौम और पॉंग के साथ गला के घर पे जा रहे होते हैं शहबा पूछ रही होती है कि आप दोनों वहां पर क्यों जा रहे हो तो फिर शावा की मौम कह रही होती है कि मैं तुम्हारा चलना बहुत जरूरी है शावा को उनकी बात मानी पर जाती है और वो पम के साथ गला के घर पर जा रही होती है इदर पॉंग थौंग एक्से मिलने के ले जाती है और जैसे युझे ही वो उसे देखती है तो फिर वो खुशी से उसे हग कर लेती है लेकिन थौंग के ज Circस àsर रियाक्त नहीं करता और वो पॉंग को दूर कर देता है अपने आप से पौंक थॉंक से बोल रही होती है मुझे नहीं लगाता कि तुम यहाँ पर आओगे तो फिर थॉंक बोल रहा होता है कि मैंने तुम से प्रोमस किया था इस वैसे मैं आया हूँ पॉंक थॉंक से पूच Condis पूचने लगे जाती है थोंगे काफी परिशान हो जाता है शाबा भी अपनी फैमिली के साथ गला के घर पर पहुँच के ही होती है तो फिर गला शाबा से बोल रहा होता है कि आकर कार तुम यहां पर आए गई मैं तुम्हारा काफे दिन से वेट कर रहा हूँ शाबा की माम गला से कह रही होती है कि तुम तो ऐसे बोल रही हो कि तुम शाबा से बहुत दोंगों से नहीं मिले जबकि तुम इससे हल रोज मिलने के लिए आते थे घर पर तब ही शाबा बोल जाती है कि हाँ गला तो भूल गया शवा कह रही होती है कि मैं तुम्हें कोई जवाब क्यों दूँ तुम मेरे फादर नहीं हो गला अपने में बूर रहा होता है कि मैं तुम्हारा हजमन बनने वाला हूँ फ्यूचर में तब ही शाबा दूसरे साइट में देखती है कि वहाँ पर पम बैठा हुआ होता है गला की सिस्टर के साथ और वो से बात कर रहा होता है इधर घर के अंदर गला की मॉम शाबा की मॉम से बात कर रही होती है और उनसे कहरी होती है कि हमें जल से जल उन दोनों की शादी करा देनी चाहिए शाबा की मॉम बोल रही होती है कि मैं अबजेक्ट नहीं कर रही है अगर उन दोनों दूसरे को प्यार करते हैं गला वैसे ही बहुत ही अच्छा लड़का है बस प्रावडम शवा है गला की मॉम बोल रही होती है कि मुझे कोई प्रावडम नहीं है जानते हूं कि शवा का मैनट थोड़ा अच्छा नहीं है लेकिन मेरा बेटा से पसंद करता है तबी मॉम की मॉम गला और शवा की मॉम से कहरी होती है कि हम उन दोनों को साथ में रखना चाहिए ताकि वो दोनों साथ में टाइम स्प्रेंट कर सकें उसी टाइम गला की मॉम को काड़िया आता है और वो शवा की मॉम से कहरी होती है कि हमारे यहाँ पर एक English कर टीचर आता है जो कि गला को English सिखाता है क्यों ना तुम शवा को भी यहाँ पर बेच दो English सीखने के लिए शवा की मौम बात मान जाती है फिर वो शवा को घर के अंदर बलाती है और उससे बोड़ रही होती है कि तुम्हें यहाँ पर अपसे English सीखने के लिए आना होगा शवा माना कर देती है फिर उसकी मौम बोर रही होती है कि हमारे यहाँ पर बहुत सारे फॉरान राते है तो फिर तुम उनसे communicate कर पाओगी शवा कहने लग जाती है फिर पम यहाँ पर आ सकता है वैसे भी उसे यहाँ पर आना काफी पसंद है तो फिर पम गला की बहन की और देखने लग जाता है और मुस्कराने लग जाता है पम की मौम कहरी होती है कि पम पहले से English में काफी अच्छा है तब ही पम कहरी होती है कि मैं और वी पढ़ना चाहता हूँ इसके बाद पम की मौम गला की मौम से रिक्वेस्ट करी होती है कि वो पम और रॉम्पोई को यहाँ पर बैठा लें ताकि वो भी English सी सके तो फिर उसकी मौम बाद मान जाती है अचानक से शबा को सोच रही होती है फिर सोचने के बाद तो अपनी मॉम से बोलती है कि अगर मैं यहाँ पर पढ़ने के लिए आउंगी तो फिर मैं दिन में गर पे नहीं रहे पाऊंगी शवा की मॉम कहती है कि यह तो जाहिद सी बात है और यह सुनते ही शवा मुस्क्रान लग जाती है और फिर शवा पर इंगली स्क्रास लेने के लिए तयार हो जाती है अगली दिन थॉंगे अपने घर के बाहर वेट कर रहा होता है शवा का और जो शवा होती है वो गला के घर पे होती है वहाँ पर इंगली स्क्रास दे रही होती है काफी देर होगी होती है और शाबा तोंग के घर पे नहीं जाती इस वैसे तोंग अभ भी उसके नतिदा कर रहा होता है ये तो अच्छी बात है कि उसे यहां पर नहीं आना चाहिए तो फिर वो हमारी हैलप कर देगी और हमारा काम जल्दी हो जाएगा पियाग थोंगक से बोल रहा होता है क्या तूम उसे पसंद करते हो उसी टाइम ग्रैंट फादर वहाँ पर पहुच जाते हैं और वो यह बात सुन लेते हैं और वो थौंगक से कह रहे होते हैं कि शवा तौमारी लीक से बहुत ज़दा भार है क्योंकि वो बहुत ज़दा अमीर है। टून थौंगेक से बोल रहा होता है कि ये तो बिल्कुल ठीक है क्योंकि तुम शबा को पसंद करते हो लेकिन वो तुम्हें पसंद नहीं करती है वो सरफ यहाँ पर पढ़ने के लिए आती है थौंगेक भी गुश्सें बोल रहा होता है कि मैं भी उसे पसंद नहीं करता इसके बाद grandfather thonge को medicine देते हैं, और किसी गाओं वाले के पास ले जाने के लिए बोलते हैं, thonge उनकी बात मान जाता है और वो प्याक को टूं के साथ village में जाता है, वो medicine देने के लिए, शेमान मुम्न अपनी daughter, pong के साथ विलेच की मार्केंड बैटी होती है, और वहाँ पर ए कर रहे हो अगर तुम है से बोलता है कि मैं इसका लवर हूं यह बास सुनता ही वह आदमी बोलता है कि तुम मेरी बेटी का पीछे छोड़ दो और वैसे अब ये मेरी बेटी है तो फिर मैं चाहूंगी जिससे मर्जिस की शादी कराऊंगी तुम्हें इससे क्या फिर वहाँ पर कुछ गौवाले भी आते हैं और उनकी ओर देख रहे होते हैं तो फिर प्याक थौंगे को से बूर रहा होता है कि अगर ये बात तुम्हारा ग्रेंट शमरमुन कहरी होते है कि ये प्यार वर कुछ नहीं होता बलकि ये लस्ट है जिस दिन वो तुमसे बोर हो जाएगा वो तुम्हें भी डम कर देगा पौंग बोर रही होते है कि थौंगे मेरे साथ कभी भी ऐसा नहीं करेगा थौंग एक प्याक और टून के साथ जा रहा होत कि चौक को सिरf मेरी है ठॉंख अ कुँंदों को सम्जा रहा होता है कि मैं सरब pakॉंग की यहीन कहते है defending क्यों कि आदमि यहें मैंसे लिए उसके लिए उसके लीए फिल करता हूं बस चोटे चोटे पैबल फेक रही होती है थौंगे भी यही सेम कह रहा होता और उसके बाद वो उसे अपने साथ लेकर जा रहा होता है कुछ हपस के बारे में बताने के लिए जाते रहुन रास्ते में एक चड़ाई बढ़ती है तो फिर थौंगे शबा का हाथ पकड़ लेता त उपर पहुशने के बाद वो उसे हफस के बारे में बताता है और दोनों साथ में बैठे हुए होते हैं फिर शबा एक नोटबुक निकालती है और वहाँ पर कुछ फ्लावर की पेंटिंग कर रही होती है तो फिर थौंगे उसकी और देखकर बोल रहा होता है कि तुम्हारे बहुत सारे पार्ट हैं जो की यूसफुल है शबा थौंगे की और देख रही होता है कि तुम्हे बावर्ट हो थौंगे कहरा होता है कि मैं तुम्हारे बारे में नहीं बलकि रोज ओफ शेरोन के बारे में बात कर रहा हूँ हम उसे फ्लावर के तोर पे यूस कर सकते हैं उ तुम मेरे पास आओगे पढ़ने के लिए शवा मुस्करा कर बोलती है कि इकन में पक्का आओंगी इसके बाद वो दुनों घर चले जाते हैं अगले दिन शवा गला के घर पे जाती है और वहाँ पर उसे रिक्रेश्ट कर रही होती है जो क्लास किप करने के लिए कि वो फूफ़ के ही Ç toyina करेके लिए पहुते हैं कि जो पाम है वो काफी फास्ट लर्न अरह लेकिन भी शवा के बारे में नहीं बता सकता हो क्योंकि वो क्लास किप करती है तो दोस्तों यहीं गदम होता है यह पार्ट